कि हम लोग एलजब्रा में रेखिक समीकरण पढ़ चुके थे युपत समीकरण पढ़ चुके थे दुईधाद समीकरण पढ़ चुके थे अब जो हमारा लेखपाल का स्लेबस है इसके अंदर एक टॉपिक हमारा आता है लगत्तम समापवर्त महत्तम समयपवर्त और उनके बीच में संबंध घी के न तो लेदान के विशाय में हम लोग पढ़ेंगे तो बस अगर आपको उतना घ्यान है तो फिर इसमें आपको कोई भी समस्या किसी प्रकार से नहीं आने वाली है बागी पूरा प्रोसेस वही है जिस प्रकार से हम लोग अर्थमेटिक में लगाते हैं उसी प्रकार से हम लोग अलजेब्रा में भी कि LCM SCF की बात करेंगे जो रिलेशन हम अर्थमेटिक में पढ़ते हैं वही रिलेशन हम यहां पे अलजेब्रा में भी हम वही रिलेशन पढ़ेंगे तो कोई समस्या आपको नहीं आने वाली है बड़ी आसानी से LCM SCF आप सीखने वाले हैं लेकिन अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा लाइक करिएगा वीडियो को कमेंट करके बताएगे वीडियो कैसा लगा और साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी ये पता लग सके कि टार्गेट वित मेधावी चैनल पर लेखपाल के लिए मैथमेटि ऑग विन्यक्त होता है एक होता है लीस्त कौमन मॉल्टिबिल लगुत्तम समाप बरता है एक एक होता है highest common factor या greatest common factor ठीक है? ये HCF होता है इसे हम देशी वहसा में समस्ते हैं मान लिजी थोड़ी देर के लिए मार्थ मैं किप पड़ा रहे है ठीक है ना? तो LCM क्या है? मान लिजी दो संख्याएं है P और Q इनका LCM है X X इनका हमने मान लिए कि LCM है और Y जो है हमने मान लिया ये इनका HCF है ठीक है? दो संख्याएं है P और Q संख्याएं जादा भी हो सकती है लेकिन समझने के लिए कि हम P और Q से समझेंगे क्योंकि हमें बड़ी जल्दी यहां से उठके Algebra पर जाना है ठीक है? तो दो संख्याएं P और Q होगी है हमने माना इनका LCM X है और इनका LCF Y है तो इनकी अंदर कुछ विशेस्ता है होंगी तभी तो ये LCM कहा गया और ये LCF कहा गया वरना हम इसे LCM बोल देते हैं LCM बोल देते हैं लेकिन ये अपनी विशेस्ताओं की बचे सकाहि ए grad अगया सबसे चोटी संख्या है और NCF क्या है ये है सबसे बढ़ी संख्या हुआ है हुआ है अब पेस है मैंुक मेंस सबसे बड़ी संख्या कुई नहीं है तो हमारा इशारा ढ़ 15 तरह किस तरह थे इसको मज़ें कि कि एट के एक समारा हो गया सबसे छोटी संख्या कैसी सबसे चोटी संख्या एकस Virt 이से शबसे च्छोटी संख्या है जो P और Q दोनों से डिवाइड होती है ऐसी सबसे छोटी संख्या है बाताई समझ में कि X से बड़ी ऐसी संख्या तो हमें मिल जाएगी जो P और Q दोनों से डिवाइड हो जाएगी लेकिन X से छोटी हमें संख्या नहीं मिलेगी जो P और Q दोनों से डिवाइड हो रही हो ठीक है न? यानि कि ऐसी सबसे छोटी संख्या जो दी हुई संख्याओं से पूरतया विभाजित हो जाती है क्या कहलाती है? Least common multiple कहलाती है यानि कि लगुत्तम समापवर्तक कहलाती है LCM कहलाती है LASA कहलाती है जो P और Q दोनों को विभाजित करती है भाशा समझेगा LCM संख्याओं से विभाजित होता है और LCF संख्याओं को विभाजित करता है बताई समझ में? यानि कि Y से छोटी संख्या तो हो सकती है जो P और Q दोनों को विभाजित कर रही हो लेकिन Y से बड़ी कोई संख्या नहीं हो सकती जो P और Q दोनों को विभाजित कर रही हो दोनों को पूरी तरीके से डिवाइट कर रही है ठीक है न? ऐसी संख्या तो आपको मिल सकती है Y से बड़ी जो अकेला केवल P को डिवाइट कर दे या अकेला केवल Q को डिवाइट करते हैं X से छोटी ऐसी संख्या तो हमें मिल सकती है जो केवल P से डिवाइट हो जाए या केवल Q से डिवाइट हो जाए लेकिन अगर P और Q दोनों से डिवाइट करने की अगर बात होगी कि P भी divide कर रहा है और Q भी divide कर रहा है दोनों divide कर रहे हैं दोनों पूरा-पूरा भाग दे रहे हैं इसके अंदर तो फिर X सबसे छोटी संख्या है वही LCM होगा ठीक है और HCF में भी इसी प्रकार की बात है कि Y जब P और Q दोनों को divide करे और Y से बड़ी कोई संख्या ऐसी ना हो जो P और Q दोनों को divide करे तब Y क्या होगा HCF होगा बात आई समझ में कि HCF जो है वो संख्याओं को divide करता है LCM जो है वो संख्याओं से divide होता है है बात क्लियर हो गई होगी है आप लोगों को एल देग्ड के विश्यद के एक क्या होता है कि इनके बीच में एक रिलेशन होता है ठीख है रिलेशन क्या होता है हुआ के लासा इंट्व है मासा अब बरावर है एक संख्या into दूसरी संख्या clear जैसे इसी में अगर हम देख लें कि P क्या है? P क्या है? एक संख्या है into Q क्या है? दूसरी संख्या है X क्या है? लासा है, LCM है, into Y क्या है HCF है? clear, X into Y is equal to P into Q इस structure से आप समझ सकते हैं कि इनके बीच में relation क्या है? ठीक, अब यह P, Q, X, Y, जब यह आंकिक मान होते हैं, ठीक है न? जरना जब ये एक दो तिनlair चार पनद्रा बीस पचास सो त दस हजार ए लाग 300000 by 9349 इस परकार कपसे हैं और जब इन्हें हम実 में cancer के अंदर पढ़ते हैं उस पे भी हम लोग थोड़ी सी नज़र डाल देते हैं कि किस प्रकार से हम लोग LCM और SCF निकालते हैं माली जी आपसे कह दिया जाए तीर संख्याएं आपके सामने लिखी हुई है पंदरा अठारा चौबिस सत्ताइस और माली जी एक और लिखी हुई है तो सबसे पहले हम क्या करें कि इनके फैक्टर करना शुरू करते हैं यहां से समझेए चीजें ट्रकी भी होती है और किस प्रकार से ट्रिक के मादब से हमें आगे बढ़ना है लेकिन चुकि हमें एलजेब्रा में यह चीजे पढ़नी है इसलिए हमें यह चीजे पूरी डिटेल में आने चाहिए ठीक है पंदरा की अगर हम बात कर रहे हैं तो हमारा फैक्टर आरहा आपका 3 इंटू 5 आरहा हमें प्राइम फैक्टर करने होते हैं इनि अधारा के अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा 2 2 2 3 का स्क्वाइब लयैं इसके शक्राइब क्या हो जाएंगे क्यों की रिखे ए उनि एस सब्सक्राइस की अगर इंटू 2 2 तो हमारे प्रेटर क्या हो जाएंगे रूप का स्क्वाइर इस्क्वार की यह हो जाए का इतना ठीक है अब आप देखें पहले हम इनका अलसिं करना होता है कि जिन अंकों का भी प्रियोग हुआ है वह आंक के एक बार हम लिख लेते हैं है कि जैसे दो का प्रयोग हुआ है तो हमने दो लिख लिए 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 तु इंटू 3 का हुआ है 3 लिख लिए फॉर तो प्राइम नंबर है नहीं 5 का हुआ है फाइन और वह उपर कोई है नहीं तो फिर फाइव का इस्तमाल हुआ इसके अंदर अब आप देखें कि तू की के 2 कि सबसे बड़ी पावर 3 आप को लिख से बड़ी पावर क्या चेवल है कि अब 3 मिप पार क्या दिख रही कि ने लगा दिया, थे two प्राइम नंबर नोट करेंगे जो पांचों में कॉमन हो जैसे महली दो की हम बात करें तो दो लेकिन 15 में तो नहीं है कोनी दिखा zone 5fish मैं है धी में चौनी की नहीं है प इत्सक्राइब कि उत्री की सबसे चोट tan हमेशा बन लिए होगी मल लीजिए अगर 24 और अगर हमारे पास ना होते तो थीग की सबफिती पावर प्रेट होती है तो हम तुम लिखते बहुपद दिये होंगे, जैसे यह दिये हुए हैं, बहुपद, ठीक है ना, अब देखिए, यहां पर समझ लीजिए, जैसे 1 प्लस X क्यूब, एक बहुपद दिया है, 1 माइनस X प्लस X स्क्वाइर, इंटू 1 प्लस X प्लस X स्क्वाइर, यह दूसरा बहुपद दिया, अब क देखेंगे कि इन दोनों में कॉमन क्या है, कौन सा फेक्टर कॉमन है, जो इन दोनों में कॉमन फेक्टर होगा, वही हमारा SCF होगा, उसी तरीके से इसके अंदर होगा, उसी तरीके से इसके अंदर होगा, सब के अंदर यही चीज होगी, ठीक है, कि फेक्टर हम कर लेंगे और जो जो factor common होंगे, वो सारे factor note कर लेंगे, और उसके बाद हम क्या करेंगे, कि उनमे multiply करा देंगे, अगर एक से ज़्यादा बहुपत अगर उसके इंदर है, तो उनका multiply करा देंगे, तो चलिए, अब हम लोग इन वाले questions को solve करना शुरू करते हैं, उसके बाद LCM, SCF के करें सिस्टम सब भई है, LCM निकालने का यही तरीका रहेगा, वो SCF निकालने का यह तरीका रहेगा, LCM निकालने का यह तरीका रहेगा, और जब LCM, LCM और उन पदों के बीच में संबंद पूछा जाएगा, तो इसमें क्या होता है, संख्याएं होती है, और बीच गड़ित में डाइरेक्ट हम लोग अपने questions पर आते हैं जिन questions के लिए आज की class हो रही है 1 plus x cube और 1 minus x plus x square 1 minus x plus x square into 1 plus x plus x square एक चीज ध्यान दखिएगा कि यह हमारा जो है एक पत दिया हुआ है और यह हमारा दूसरा पत दिया हुआ है ठीक है यह दूसरा पत दिया हुआ है ठीक है यह ध्यान दखिएगा अब आप देखिए 1 plus x cube इसके अंदर हमें कौन सा फर्मूला दिख रहा है यह फर्मूला हम लोग पढ़ते हैं a cube plus b cube का क्या formula होता है यह होता है a plus b in bracket a square minus a b plus b square यह फर्मूला हमारा होता है तो पहले वारे पढ़ में 1 plus x cube में अगर हम 1 plus x cube की बात करेंगे x cube की अगर हम बात करेंगे तो इसे हम लिख सकते हैं 1 cube plus x cube ठीक है तो इसके factor हम क्या कर सकते हैं कि वन प्लस एक्स और दूसरे बैटल में क्या जाएगा वन का स्क्वाइर यानिकी वन माइनस वन इंटू एक्स यानिकी एक्स प्लस एक्स का स्क्वाइर इस प्लस एक्स प्लस एक्स स्क्वाइर और फंट्लस एक्स प्लस एक्स स्क्वाइर अब हम लोग क्या देख रहे हैं इसके अंदर कि ऊपर वाला फेक्टर और नीचे वाला फेक्टर यह दोनों फेक्टर जो हमने देखे तो हमें एक प्लस एक्स प्लस एक्स एक्स प्लस एक्स एक्स इसका मतलब हमारा 20 कि हमारा एक्स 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 एग और यह हमारा स्फीट होंगा है रिघ्क है उम्मीद है इस कोई दिख्कर नहीं कि यह भी प्रकार कि इसी प्रकार से देखिएगा अगला कोश्टन आपके सामने लिखा हुआ है x स्क्वायर मेनस 9 यह पहला वाला हो गया दूसरा वाला हम लोग सौलू करते हैं for x square minus 9 एक फर्मूला हमारा होता है a square minus b square पोलूले आपको याद होने चीकरी एक फर्मूला हमारा होता है a square minus b square कि इसका क्या होता है a प्लस B और A-B, ठीठें, तो X-square-9 को हम क्या लिख सकते हैं, X-square-3 का स्क्वार, यानि कि इसके फेट्र अगर हम करेंगे, तो हमें क्या मिल जाएंगी, X-3, X-3, ये फेट्र हमें इसके मिल गए, दूसरा फ़त हमारे सामने लिखा हुआ है, X-square-5X-6, X-square-5X-6, ये भी दो गात समय करना है, और इसके फेक्टर करना हमें आपको पिछली क्लास में बताये तो इसके फेक्टर अगर हम करेंगे, तो 6, एक कम 6, ठीठें, और 6 के फेक्टर हमें ऐसे करना है, जिनका योग क्या हो, माइनस पांच हो, पाता ही समझने, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि 6 के ऐसे फेक्टर करना है, जिनका योग माइनस पांच हो, तो तीन दूनी 6 होता है, ठीख है, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, X-square-2X-3X, ठीख है, और प्लस 6, ठीख हो क्या, हो जिए, तो इसके fuckland क्या हो गए, इसमें से हमने x common ले लिया, तो इसके вेक्टर क्या हो गए, एक्स-2, और इसमें से हमने minus 3, अगर हमने common ले लिया, तो इसमें भी क्या हो गया, X-2 ठीक है दो फैक्टर इसके हो गए X-2 common आ गया और X-3 कि जाय हो सापसाम सामसे दिख रहा है आप लोगो अब उपर वाले देखिए X-3 और नीचे वाले में X-3 यह दोनों common पर हो गए X-3 ओर X-3 यह दोनों common है और common का मतलग क्या हुआ कि हमारा हory वाला सब NGO क्या हो जाएक का लिएया इस दूसरे वाल कि है अच्छा यह भाला खर्ट ने लगा दिया है एक प這邊 यो आपको हमने यह लगा कर दिया और यह और यह वाला कोश् Characterchez यह यह पाला भी लगा लेते हैं तो आप लोग अप्तर लगाना चुरू करें हम वोर्ट को साफ कर रहे हैं कर रहे हैं आप लेखेंगे यह सब्सक्राइब और मिन्स फ्रकाइब यहां इसमें इसने स्वार मैंनस बीस और एक्यूग यहां प्लस बीक्यूग दोलों पे फर्मूलिय हमारे लग जाएंगे तो एक्स इस्वार मैंस 4 सेकर्ट निंबर कोशन हम जो लगा रहे है x square minus 4 तो इसे हम क्या लिख सकते है x square minus 2 का square यानि कि इसके factor हो जाएंगे x plus 2 और x minus 2 ठीक है अब आप देखें x cube plus 8 x cube plus 8 इसे हम क्या लिख सकते है x cube plus 2q तो इसे हम क्या लिख सकते है formula तोड़के x plus 2 और क्या होता है a square minus a b plus b square यानि कि 4 ठीक है न यह हो गया अब आप देखें उपर वाले factor हुए x plus 2 x minus 2 नीचे x plus 2 और यह तो common हमें क्या मिल गया x plus 2 हमें common मिल गया दोनों में ठीक है ना यानि कि हमारा hcf क्या हो गया इस question के लिए हमारा hcf हो गया x plus 2 ठीक है यह इस परकार से अगला देखेगा x square minus 1 यानि कि a square minus b square x minus 1 का whole square यानि कि a minus b का whole square x cube minus 1 यानि a cube minus b cube ठीक है तो इसको आपको लगाना है या यह वाला आपको लगाना है और comment box में लिखना है इसका आंसर इसका आंसर एक पोशन देखेए फिस्त नम्मरगा x into x square minus 1 तो अगर इसे अगर हम सॉल्व करते हैं यह उपर वागा हम साफ कर दें यह पर आपनों लगाना शुरू करें इसे यह वाले कर आपको आपको अगर हम फैक्र करते हैं तो एक से इंटू एक स्क्वार माइनस वन इसका मतलग क्या हो गया इसे हम लिख सकते हैं x into x plus 1 x minus 1 x square minus x cube x square minus x cube तो इसे हम क्या लिख सकते हैं कि x अगर हम इसमें से कॉमन ले लेंगे तो अभी x square अगर हम इसमें से कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या आ जाएगा 1 minus x आ जाएगा ठीक है यह 1 minus x हो गया है अब आप देखिएगा x square x square minus 1 x square x square minus 1 तो यह क्या हो जाएगा x square x plus 1 x minus 1 ठीक है x cube x minus 1 x cube x minus 1 ठीक है तो यह इसी प्रकार से हो जाएगा आपका x cube और x minus 1 यह हो गया इसमें हम क्या कर सकते हैं इस वाले के लिए एक चीज़ देख लिए इसमें हम क्या कर सकते हैं कि इसमें हम minus 1 हम बहार अगर हम निकाल लें minus 1 अगर हम निकाल लें तो यह हो जाएगा इन्टू x square और x minus 1 यह अब आप देखिए इनमें common क्या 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 आ रहा है common अगर आपको देखना है तो x तीनों में है sdf की अगर हम बात करेंगे sdf अगर हमें निकालना है तो x तीनों में मिलना है ठीक है तो x हो गया हमने क्या बताया था कि सबसे छोटी पावर हम लेते हैं अब आया x plus 1 x plus 1 क्या तीनों में है इसमें हम यह वाला consider करेंगे ठीक है x plus 1 इसमें है क्या नहीं है जब 1 महीं नहीं है तो फिर उसे छोड़ दो x minus 1 x minus 1 इसमें भी है x minus 1 इसमें भी आ रहा है 111 就是 x minus 1 की नोट कर लिए जो जो चारों में आ रहे थे तो हमने नोट लिए अब x की सबसे छोटी घात कितनी है एग है एक है तो x की सबसे छोटी गात x minus 1 की सबसे चोटी माभर नहीं है बावर रख मानाकर है माइन रावकी दोब दिदो कि अमने लगा दिया किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या नहीं आती है LCM और SCF के कोश्चन में बस आपको करना क्या होता है कि इनकी प्रैक्टिस आप जम के कीजिएगा जैसे हमने आपसे कहा कि इसका कमेंट करिए तो आप लोग करिए इसे सॉल्व करके ताकि यह समझ में आया कि हाँ आप लोगो करिएगा का उसमें description box में दिया हुआ है उसे आप लोग डाउनलोड करिएगा उस पर टेस्ट देना शुरू कीजिएगा और बहुत ही सस्ते जो है टेस्ट सीरीज आपको मिल रही है उसके इंदर उसके बावजूद जवाब में धावी 10 coupon डाल लेंगे उसमें तो आपको औ लगेगा कि हाँ आप कुछ बहुत बढ़िया हो रहा है आपके साथ ठीक है तो यह काम करिए अब हम लोगों निकाला था और बड़ी ही आसानी से निकाल लिए था अब LCM की हम लोग बात करेंगे और LCM भी उतनी ही आसानी से निकलाएगा जिस प्रकार से हमने आपको arithmetic के त क्या हो जाएगा कि इन दोनों कोश्चन से आप क्या करेंगे कि HCF भी निकाल के इनका लिए और जितने कोश्चन के हमने HCF निकाले हुए हैं उन सारे कोश्चन से आपको क्या करना है कि LCM भी निकालना है कमेंट कमेंट में ना लिखिएगा लेकिन अपने कॉपी में जरूर लिख लिएगा इससे क्या है कि आपकी प्रेक्टिस हो जाएगी निकालते इसकी जिन्जिन बहुपतों कभी प्रियोग हुआ है उन सब को हम इंहां नोट्ड गत्री थीग हुआ और भइब द्रच्ठ टू nosано revenue यहां जिस जिसका प्रयोग हुआ वह उमने एक एक बार साव चेम एक भी तुटी पावर और स्थनी यानि कि यह इसी वेगर हमें HCF निकलना होता तो हम क्या करते कि दौनों में हम यह देखते कि हमारा common पद कौन सा है मालिश यह कर देखते हमें HCF निकलना होता तो हम क्या करते हैं प्रगार से आपको क्या करना है कि अभी पीछे चितले कोश्ट जिनके हमने प्रकार से परिक्षा में आप उसे सब्सक्राइब करते चलिएगा अगला कोशन देखिए आपनों लगाना शुरू करें अगला कोशन केहा कि इंटु एंट्याराइब करते निसके अग्राइब करेंगे आएक्स ब्लस वन हो जाएगा एकस मायनिस वर penn एकस पर्मूले हम बता चुके हैं आपको x q – 1, तो इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा x – 1 हो जाएगा, aq – bq क्या होता है, a – b, a², plus a b, plus b², ठीक है, तो a – b, a², plus a b, plus b², ठीक है, यह हो गया, आपको क्या करना है, LCM निकालना है, किन-किन पड़ों का इस्तमाल हुआ, x का इस्तमाल हुआ, x plus 1 का हुआ, हमने x plus 1 बी उठीक है, और x – 1 का हुआ, x – 1 बी उठीक है, x square plus x plus 1 का हुआ, तो हमने x square plus x plus 1 का भी अबिन कर लिया, एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि अगर इसके फेक्टर हो सकते होंगे तो हम इसके भी प्रक्टर कर देंगे ताकि सभूलियत रहे अब आप देखिए यह से मुग्या एक समय नोट किया एक सबसे बड़ी पावर क्या है एक पावर है यहां रहेगी कोई दिखतर नहीं है तो यह हमारा क्या आगया कि अगर इसी की बात करते हैं तो क्या करते हैं इसके इंदर नोट करते हैं तो कॉमन हमें केवल एक चीज़ मिल रही है सब्सक्राइब करेंगे और उसके बाद आपकी जिम्मेदारी बनेगी कि आप कोशन कहां से ढूड़ दोड़ेंगे प्रेक्टिस करते हैं यह इतना हमें भी पता है कि हम एक दो तीन तीन घंटे की वीडियो बना के आपको प्रेक्टिस करवाते रहेंगे लेकिन आप करने वालों में हो ठीक है इसलिके केवल तरीके आप हमसे समझ लिजेगा और बाकी आप अपनी मन पसंद किताब लीजिए प्रेक्टिस के लिए अब देखे एक कोशन आपके अत्वास आता है हम अभी तक पहला कर चुके हैं दूसरा कोशन कर चुके हैं तीसरे पर हम बात करते हैं कि दो संख्याओं एक्स कथा वाई के मासा और लासा क्रमशा तेन कथा 105 है एक प्लस वाई बरावर 36 हो तो वन अपन एक्स प्लस वन अपन वाई की वेल्ली वह पूछ रहा है कि क्या पूछ ठीक है एक रिलेशन हमने आपको बताया था अर्थमेटिक में और यह अर्थमेट कि देखें कि एक्स वाई के मासा लासा तीन और 105 हमने आपको रिलेशन क्या बताया था कि एल्सी एम कि इंटु एसी एफ कि इसी कई तू थे फ़र्स्ट नंबर इंटू से कि नंबर इन दौन नंबर और पहले दूसरे नंबर के ब्राबर अब देखेंगा कि एक्स और य के मासा लासा तीन ए सो पांच माना यहाँ रख onc Someone का बंच भाताई समय मैं और यह थी एक्स प्लस भाई बराबर कि तो यह क्या हो गया मासा और लासा 3 और 105 लासा इंटू लासा या आगे पीछ पहली संख्या इंटू दूसी संख्या बरावर लासा इंटू माचा यह आपका हो गया तो एक्स इंटू वाई की वेल्यू आपके सामने क्या आगई 105 दिया 315 ठीक है यह हो गया एक्स प्लस वाई की वेल्यू आपको दी हुई है एक स्टुटिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टि यहां पर इतनी है तीन सो पंदरा थो यह थी करते हैं पास तीन आइट नौ से हम काटना शुरू कर देते हैं नौ जो चत्यस होता है नौ तिया 27 नौ तना 45 यानि कि 10 अपन एक्स प्लस बन अपन वाई की वेल्यू क्या है आपके सामने और आपको भी पता है कि इस प्रकार की कोशन पूछ लिए जाते हैं कहने के लिए अपने सहुलियत के लिए समझेगा जैसा कि हमने आपको बताया था कि 75 कोशन आपको स्कूर करने है लेकपाल में अगर आपको चद्धर तान के सोना है पेपर के बाद एसा ना हो कि पेपर दे सब्सक्राइब चद्धर तान के सोई है जब तक रिजय के नहीं आ जाता है और जब आपका सुकून जीवन मरका हो जाएगा अगर आगे का आप सोच रहें तो और अच्छी बात है लेकिन तो आप यह समझेगा कि आपको उसमें एलजब्राइट पोर्शन में दिया हुआ ह सब्सक्राइब करने का परियास करें कर दो कि दो बहुत हों कि मासा और लासा करम सा एक्स माइन नस प्लाइव और एक्स माइन सब्सक्राइब ना तो आप देखेंगा एक बहुपद आपको दिया हुआ है उसमें क्या दिया था कि लासा और मासा दिये थी की संख्यों पढ़ रहा है कि लासा दिया है अगर अर्थमेटिक के अगर पौशन अगर यह तो किस प्रकार से होगा हम कैसे दिखें कि इसमें एक संख्या अगर यह है तो दूसरी संख्या पता कीजिए इसी प्रकार से केबल देगा तो हमें क्या करना है एक स्ट नॉमबर इंटू सेकेंड नॉमबर कि एक्स माइनस फाइब एक्स माइनस फाइब इंटू कि एक्स माइनस फाइब और एक चीज हमेशन धान रखेंगे कि कभी भी हमें संख्याओं को गुडा करके नहीं लिखना है बलकि जितना हम ना तोड सकते हैं जितने हम उनके गुड़न कर सकते हैं वह हम कर लें था हमें सब्सक्राइब छीग खीए है एक्स असथोय माइनस्सेवन थे प्लसषब एक क्स्क्षार माइनस सेवियन एक्स डिक कश्डमाऊ माइनस प्लस क्रिद्ग्र मासरह प्लस प्लस नभी है एक्प्थीन अरे तु इनका हम multiply करके upon में इसे अगर हम कर देंगे तो P की value हमारी आ जाएगी सबको हम तोड़ने की कोशिस करते हैं इन दोनों का बड़ा करके upon में इसे लिखते हैं लेकिन जिसके हम प्रेक्टर करते हैं देखेगा एकस माइनस 5 गर एकस माइनस 5 यह तो हो गया हमसे तो लिखिन करते हैं तो चारतिया मारा होता है एक्स इसस्पार, माइनस 4X, माइनस 3X, प्लस 4. ठीक है? तो इसमें से क्या हो गया? X, अगर हमारा common आगया, तो हमें क्या मילनागया? X-4 मिल गया. इसमें से अगर हमारा minus 3 common आगया, तो X-4 मिल गया. यानि क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा, X-4, कितनी असानी से हो गया ड sachति है soupon में एक्स इसकौर इथंस इक्स फ्लस 15 तो पांस दिया पंद्रा होता है एक्स स्क्राम इस्क्यार माइनस घ्रें MAR च्र। त्रिया प्रद्रिया या था फैक्स त्री यह को एक स्माइनस फाइव और एक समाइनस थ्री यह थो पिंगे फाइड़ा रहा त्री प करने है अब ओप देखेए एक समाइनस प्रीप एक पावर तो यानि कि एक चला गए एसमें से एक्स माइनस पाइब और यही हमारा आंसर दो रहाएगा से मने उसी तरीके से लगाया है जिस तरीके से अर्थमैक्रिक में लोग लाते हैं बस इसमें क्या है कि हमारे पास बहुता होते हैं जिने अवशक्ता नुशार ना पड़ता है सब्सक्राइब करने पड़ते हैं तो LCM-SCF और LCM-SCF के बीच में समपन पने का यह कपिक हमारा कम्प्लीट हो गया अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिए गा वीडियो को लाइक जरूर करिएगा कमेंट जिकर करके बताएं तक शेर जरूर के लिए अगले व